Good morning all of you. My name is Mandakini Singh. Welcome to Radisson Roots online classes. Students, today I am teaching you chapter 5 noun. Noun naming words. Okay. और आपको ये exercise करने से पहले ये फर्स्ट वीडियो जो हम पहले सेंड कर चुके हैं उसको देखना है, उसके बाद ही ये exercise आप अच्छे से कर पाएंगे और आपकी समझ में आएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी exercise. तो हमारी exercise में है राइट पर्सन प्लेस एनिमल्स और थिंग्स अगेंस्ट द नाउन। ठीक है, यहाँ पर कुछ नाउन लिखे हुए हैं, उनकी पर्सन प्लेस और थिंग्स लिखना है, यानी कि वो किस कैटेगरी में आते हैं वो आपको लिखनी है। जैसे मिस्टर पिंटो, मिस्टर पिंटो जो है किसी पर्सन का नेम है, किसी व्यक्ति का नाम है, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, P E R S O N person. फिर है मोटरसाइकिल। अब मोटरसाइकिल क्या है, थिंग्स, क्योंकि नॉन लिविंग थिंग्स है ये, है ना, जो निर्जीव होती हैं। ठीक है, तो things, T H I N G thing. Bathroom, bathroom तो एक जगह का नाम होता है ना, घर में कई पार्ट होते हैं, जैसे किचन है, रूम है, ड्राइंग रूम है, बेडरूम है, ऐसी बाथरूम भी एक प्लेस है, तो वहाँ पर लिखेंगे हम प्लेस। टोक्यो, टोक्यो जापान का एक शहर है, तो ये भी एक क्या है, प्लेस, तो P L A C E place. Pencil, अब देख रहे हैं ना, पेंसिल भी हमारी क्या है, थिंग्स है। मैंने थिंग्स के बारे में आपको बताया था ना कि जैसे पेंसिल, टेबल, इरेजर, जो भी चीज़ें जिनमें जान नहीं होती है वो सब हमारी थिंग्स होती हैं। ओके, फिर है cow, C O W cow, cow क्या है हमारा, एनिमल। तो अब आपको ये पर्सन, थिंग्स, प्लेस, एनिमल्स समझ में आ गए होंगे, तो ये आपको अपनी नोटबुक में भी करना है। इसके बाद सारी exercise आपको सिर्फ बुक में करनी है। Read the sentences below and circle the noun. My brother has a black dog, मेरे भाई के पास एक काला कुत्ता है। तो देखिए ब्रदर भी एक नाउन होता है, बट ये जातिवाचक वाचक होता है, जिसकी अभी आपको ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ नेमिंग जो नाउन है वो बताने हैं। तो डॉग एनिमल का एक पार्ट है, तो इसलिए डॉग को हम सर्कल कर देंगे। अब है I found insects in her cupboard, मैंने कुछ इंसेक्ट्स देखी कबर्ड पर। तो इंसेक्ट्स तो बहुत सारी हैं, कबर्ड, कबर्ड क्या है आपकी, थिंग्स, कबर्ड क्या होगी आपकी, थिंग्स। फिर है Diwali is a festival of light, तो फेस्टिवल का नाम क्या है, दिवाली, तो दिवाली आपका क्या होगी, noun, naming noun. The sun is a star, sun आपका क्या हो गया, नाउन। ठीक है, इसके बाद है my sister lives in Kanpur, Kanpur आपका क्या हो गया, Plays. Cow आपका क्या हो गया? एनिमल। ओके, चलिए तो इसके बाद हम आते हैं fill in the blanks with the naming words. कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं जैसे garden, mother, toy, grandmother, temple. अब इनको सेंटेंस में फिल करना है। जैसे the is full of garden, full of flower, flower से भरा हुआ है। क्या भरा रहता है? फूलों से garden. My cooks food for us, खाना कौन बनाता है हमारे लिए? Mother, M O T H E R, mother. This is very beautiful, बच्चों के लिए सबसे प्यारी चीज़ क्या होती है उनकी? टॉय। तो this toy is very beautiful. My lives in a village, गांव में रहती हैं। कौन रहती हैं? ग्रैंड मदर। टेम्पल तो रहेगा नहीं गांव में, ठीक है, वो अलग चीज़ है, लेकिन आप तो अपनी किसी, अ, के बारे में बताओगे ना। She goes to the temple daily, और वो कहाँ जाती हैं रोज़ाना? टेम्पल। तो इस तरह से ये तीन exercise आपको अपनी बुक में करनी है और फर्स्ट जो है वो आपको अपनी नोटबुक में करनी है। और एक exercise जो कि पिक्चर बनी हो उसमें से नाउन सेलेक्ट करने हैं, वो आपको इंडिपेंडेंटली खुद करने हैं। Okay, bye bye, have a nice day.